सभी को नमस्ते, मैं विवेक कुमार आज आपको excel की एक और टेक्निक के बारे में बताने वाला हूँ। जैसा कि आप देख रहे होंगे, excel की जो सीट है वो ओपन है। इसमें यहाँ पे ए से लेके के तक ये कॉलम है और इनमें एक दो तीन चार और ये नीचे अल्फ़ाबेट लिखे हुए हैं। तो इस तरीके से ये एक data है हमारे पास। हमें क्या करना है, हमें इसे एक ही पेज पर प्रिंट करना है। तो चलिए देखते हैं प्रिंट हो पाएगा या नहीं। हम क्या करेंगे, हम दबाएँगे कंट्रोल पी। कंट्रोल पी क्या है, ये प्रिंट करने की कमांड है, कंट्रोल पी। तो जैसे ही हम कंट्रोल पी दबाएँगे तो हम देखते हैं कि यहाँ पे जो ये पेज है, जब हम इसे प्रिंट करेंगे, यहाँ से यदि हम इसे प्रिंट करें तो केवल नौ तक का ही data आ रहा है, बाकी data कट गया। और वो जो data कटा है वो कटकर यहाँ देखिए दूसरे पेज पर चला गया। ये देखिए दस और ग्यारह। तो अब हम ऐसा क्या करें कि ये जो हमारा सारा मैटर है ये एक उस पर आ जाए पेज पर। तो हमें क्या करना होगा, आप यहाँ देख रहे हैं नीचे यहाँ पे लिखा है नो स्केलिंग, आपको नो स्केलिंग पर क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा fit sheet on one page. ध्यान से देखिए, fit sheet on one page. और जैसे ही आप इसे करोगे तो आप यहाँ देखोगे कि जो आपका सारा data था जो अगले पेज पर जा चुका था वो देखिए यहाँ से एक से लेके और ग्यारह तक एक ही सीट पर आ गया। तो इस तरीके से आप जो excel में data है किसी भी सीट पर, उसको आप एक ही सीट पर प्रिंट कर सकते हो। तो यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।